लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें करें लेटेस्ट अल्ट्रा δोट लेटेस्ट अल्ट येटजशन को प्रेसिज के लिए्यो गड हातuntoर जिन्दगी एक गीत है इसे होटों पे सजा ले गम हो या खुशी हो प्यार से गुन गुना ले जिन्दगी एक गीत है इसे होटों पे सजा ले गम हो या खुशी हो प्यार से गुन गुना ले दिन्द हो या रात हो दिन्द की ही बात हो कोई न जो साथ हो काहे जा दिल की ये धड़कन गाए का पामा मधापा देमागा दुनिया जिसे दोहराए नग में ऐसे तो सुना दूप में छाओं में सकन के गाओं में प्यार की बाहों में गाए जा साथ सुरो का संगम हो जाए तो बने सरगम खिले फूले से हम तुम महके खुशबू अरदम तू है मेरा जिकर तू है मेरी नजर तू मेरा हम सफर काए जाए जिन्दगी एक गीत है इसे होटों पे सजा ले गम हो या खुशी हो प्यार से गुल्गु ना ले प्रिशान कर रहा है मुझे परेशान तुम को परेशान होने लगी अपनी शौक से फुरसत मिले तू मेरी परेशानी नजर आएगी न तुम्हें मिस्टर विक्रम सपनों की दुनिया से हटकर हकीकत की दुनिया में जरा जाकर तू देखो तुम्हारे जैसे सेकड़ गायक तरदर की ठोक रिखा रहे हैं और उन्हें पूछने वाला कोई भी नहीं है अगर तुम अपने करताफिक को गुलामी का नाम देती हो तो तुम महान हो देखो विक्रम मुझे महान बनने का कोई शौक नहीं है मैंने फैसला कर लिया है अब मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती है लेकिन महू हूँ लेकिन डेकिन कुछ नहीं माजी मेरा फैसला अजल है मेरी थोड़ा सबर करो भगवान की तय से सब ठीक हो जाएगा मैंने सबर करना जिन्दिगी में कभी सीखा ही नहीं मेरे डैडी ने मुझे डैडी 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 मतलो अपने उस खमंडी बात का नाम मेरे सामने और अगर तुम्हें अपने उस बात पर इतना ही घमंड था तो मेरे पास क्यों आई थी अगर तुम्हें इस गंगाल के साथ शादी करने का इतनी दुख है तो इस घर के दर्वाजे तुम्हारे लिए खुले तुम जा सकती हो पिक्रम बेटी यह तु क्या क्या रहा है पत्ती पत्ती के ज़ड़े किस घर में नहीं होते बस बस आपी जाद नातक मत दिखाएए वर्ना मैं देखो कलपना इस से पहले कि मैं घुस्से में कुछ कर बैठूँ तुम यहां से चली जाओ हाहा यहा जा रही हूँ और अर यह क्या रही हूँ चाल रहा है नहीं मैं तुझे नहीं जाने दूँगे मुझे यहां से जाने से कोई नहीं रोक सकता मा जी इंतर नहीं पेशा है जाने दो इसे, खल जब इसका घ्मंड शूर हो जाएगा तो ये खुद ही वापस लोटाएगी ये तुम्हारा बहम है विक्रम राय, बहम रोक ले इसे पेटा, रोक ले जाने दो इसे मा जाने दो पेटा मेरी बात समझने की कुशिश कर औरत का कदम एक बार घर से बहार निकल जाता है, तो अनर्थ हो जाता है, अनर्थ मैं समझता हूं मा, लेकिन अब इसके यहां रहने में भी कोई अर्थ नहीं रह गया है नी, नी, डदी कलपला, तुम आज आठ साल बात तुम्हें अपने डैडी की याद कैसे आ गई? डैडी, आज मैं अपने केपे बहुत शर्मिंदा हूं, काश मैंने आपके बात आठ साल पहले मान ली होती तो मजा जी आज ही दिन न देखने पड़ता कोई बात नहीं ये बताओ, कितने पैसों की जरूत है तुम्हें? नहीं डैडी, मैंने विक्रम का घर हामेशा के लिए छोड़ दिया है कहीं ये तुम्हारा जजबाती फैसला तो नहीं? डैडी, इस पार मैं जजबात से नहीं बल की बहुत सोच समझ कर वापस आई हूँ मैं ये कैसे यकीन कर लूँ? मुझे भरोसा रखी रैडी, आप जो कहेंगे, मैं बहुत ये करूँगी मेरी गुट एक काम करो, तुम अभी अपने कमरे में जाकर आराम करो, बात में हम इत्मनान से बैट की बाते करेंगे जी, आओ बेदा इक्रम राय आज तक तुनी मुझे खून के आंसू रुलाएगे अब मैं तुझे खून के आंसू रुलाओंगा क्या बात है बेटा, ये कौन है? मां, कल्पना मुझे तलाक चाहती है क्या कह रहे है? हा मां, ये देखो उसने कोर्ट का नोटिस मिचवाया अच्छा नहीं हो पटे, ये अच्छा नहीं हुआ हा मां, लेकिन वो कोर्ट तक पहुंच जाएगी इसकी मुझे उम्मीद नहीं थी मुझे तो ये कैलाश नात की चाल लगती है तुम फिक्र मत करो मा जो होना है वो होकर ही रहेगा लेकिन मेरी यश्का क्या होगा? उसके बारे में भी मैंने सोच लिया है तुम तलाक नामे पर साइन करते हो या नहीं? तुम यश्क को बुलाते हो या नहीं? और अगर मैं चाहूँ तो इस मामले को अदालत में दो साल से लेके दस साल तक ही सकता हूँ और तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगार पाओगी, समझी? अब तुम लोग किस सोच में पड़ गए? जल्दी से आपस में तय करके बताओ, तो क्या करना है? मैं तुमेह मेरी बेटी को छोड़ने के लिए, मुण मंगी दौलत देने के लिए तैयार हूँ दौकता हूँ मैं तुम पर और तुमारी दौलत पर मुझे सिर्फ मेरा पेटा चाहिए क्या तुम अपने बेटी को लेने के बाद कलपना को तुलाग देदोगे? मैं आप लोगों के लिए कोड का ये एग्रिमेंट लाया हूँ जिसमें लिखाया कि मैं कलपना अपने पूरे होश और हवास में अपने बेटे यश की सारी जिम्मेदारियां उसके पिता फिक्रम राय को सौंपती हूं आज के बाद मेरा उसके साथ कोई रिष्टा नहीं रहे यश ठीक है पेटे साइन इस पेपर्स और संदम तो में यश क्या बात है यश पेटे में नहीं आ रही हाँ डादी डाडी को बाएंगे तेरा डाडी तेरे लिए धेर सारे पैसे कमानों चाहता है इसलिए देर से घर आता है अगर पैसा ही मेरे डाडी को मुझसे दूर कर रहा है तो मुझे पैसा नहीं चाहिए डाडी चाहिए डाडी डाडी मा तुम अभी तक सोई नहीं बेटा मैं कब से तेरा इंतजार कर रही हूँ मा, मैंने कितनी बार आपसे कहा है कि मेरा इंतजार मत किया करो, मुझे बहुत ही काम्याब इंसान बनना है बेटा, काम्याब इंसान बनना बुरी बात नहीं है लेकिन मुझे डर है कि कहीं दौलत की चमक धवक में तु हमसे इतना दूर ना निकल जाए कि मैं तुम्हें तलाश भी न कर सकूँ नहीं मा ऐसा कुछ नहीं होगा हाँ तभी तो तुने दस दिन से यश की तरफ नजर भर के भी नहीं देखा बस मा बस ऐसी बातें मत कर अगर आद मैं यश की मुहबबत के जाल में उलच गया तो कुछ न कर सकूँगा इसलिए मने फैसला किया है कि मा यश को अपने से बहुत दूर भेज़ दूँगा क्या? हाँ मा मैंने यश को बोर्डिंग भेजने का फैसला कर लिया है नहीं विक्रम मैं ऐसा होने नहीं दूगी यश यहीं रहेगा हमारे पास मा समझने की कोशिश करो बच्चों की जिंदगी के फैसले जजबात से नहीं, अकल से किये जाते हैं मैं फैसला कर चुका हूँ कल सुबह वो बोर्डिंग चला जाएगा, बस विक्रम काका हाम बेटा बोल, क्या बात है मेरी कोई चिठी आई है बेठा, जब तेरा कोई खात आएगा, मैं तुझ तक पहुंचा दूगा कारले ग्योंचा भशाजार कार बेठा, जबसक्ति उन्या़ तुझ एकार्फी बात रिएधा कार भूचा काज बड़न पहाँ कारी विक्ति विक्रम कार्फी कारत काका, मेरे लिए कोई खता है? बेठा, पिछले 14 साल से, तु मुझसे एक ही सवाल करता है, मेरा कोई खत है, और मेरा जवाब होता है, नहीं. अबे ओ, बुड़े, क्या दे से, के खत उसी के आते हैं, जिसका दुनिया में कोई होता है. अबे, गूरता क्या है? बोल दे, इसको बोल दे. यार देख तो सही, साला कैसा फरफरा आ रहा है? अबे, जा चादर तानकर सोजा, सपने में तुझे खती खत नजर आएंगे हां. अबे, वाँ चाल, चल पीछा कर चालेगा. जाओ, जाओ जर्दी. पीजिगाँ. कहां गया? लगता है भाग गया साला है. जाओ, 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 जाओ. जाओ, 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 जाओ क cev़ भी कि अच्छा हो था जा ज़े इस तो कम जो आपको it 2 upLara करें पर जा जयंदता क्या अप्छा हुआ आपको इंभ यधा ते ना भॉर है तोको मो को दुश्मन के काले मूँको चूले में जोको कैसे रही लगते अच्छी नहीं रही अरहां यार खलबना रिसल्ट है पता है कि नहीं या चलते अरे चोलना है या अगया है इसलिए इसकी आखरी ख्वाइश है कि मरने से पहले अपने पास या फेल होने का अंजाम खुद ही देख ले क्या सोच रहे हैं आप लोग क्या मेरी बात पर विश्वास देए आप लोगों को आधा क्या इस मासूम कली को देखकर आपको दयां नहीं आती नहीं हम सभी को तुम्हारी बात पर पूरा विश्वास आ ओ थैंक्यू अंगल बाजू बैच्वास अवे ते approaches स्क्यूज मी, मैंडम ये लीजिया, आराम से देखिए फिचरी बहुत विबार है थोड़ा वक लगता है देखने में जल्दी, जल्दी यश फॉस्ट हो गया है यश फॉस्ट हो गया यश फॉस्ट हो गया अरे, क्या अभे, मोटे गेंडे तू कहां जा रहा है मैं जरा अभी आता हूँ साथियों, अब तुम ही बताओ क्या किया जाए इसके साथ अब क्या होगा होगा क्या, गोफी के बची के पिटाए हो रही होगी पिटाए के बाद पिटाए के बाद उसके कपड़े फट रहे होंगे कपड़े फटने के बाद क्या होगा चूडी खनकार के कपड़े फटने के बाद उसके गालों पे गुलाब जावुन बन रहे होंगे गुलाब जावुन के बाद हंडर्ड की स्पीड से भाग रहा होगा और पूरा कॉलेज उसके पीछे होगा फिर क्या बालग गोपी हमारी शरण में आएगा और फिर मेरी टांग गोपी आके गिता है और फूर फूर के लोड़े लगता है अजल की बच्ची आज जो कुछ भी हुआ है अब तेरी मज़े से हुआ है मैं तुझे नहीं छोड़ूगा गोपी के बच्ची कल तुने मुझे फसाया था आज मैंने तुझे फसा दिया हिसाब बराबर क्या सब्जे नहीं सब्जे अच्छा गुसा छोड़ और चल हमारे साथ कामोन यार इसका पकड़े तुमौन के मैं किसमत ही खराब है जहां जाता हूँ मार भाता हूँ जीक कहते हो गोपी तुम्हारी किसमत खराबी नहीं बल्गे बहुत खराब है इसलिए तुम्हें मर जाना चाहिए इंजल की बच्ची मुझे मरना वरना अच्छा नहीं लगता और देखो मेरी किसमत खराब नहीं बल्के बहुत अच्छी है क्यों याश बना ठीक कान है तुम लोग यहां पर क्यों आए हो अरे वाँ अजीब आग्मी है सीधे मूँ बात ही नहीं करता देखो तो जब देखो तेवर साथवे आसमान पे रहते हैं एंजल हाँ हाँ जानती हूँ मेरी बात तो तुम्हें अच्छी लगेगी नहीं लेकिन मिस्री सीरियस फेस हम तुम्हें याद डिस्टरब करने नहीं आए बलके खुशकबरी सुनाने आए थे खुशकबरी जी हाँ खुशकबरी कहो क्या बात है जानती हूँ यश तुम फर्स डिविजन में पास हुआ हो ना इसमें कौन सी नहीं बात है ये तो हर साल होता है और कुछ लो कर दिया न सत्यानाश यश हम तुम्हारे पास कितनी उमीदे लेकर आये थे और तुम होके हमारी सारी उमीदों पर पानी फेर दिया कुछ पानी वानी नहीं फिरा अभी बॉक्सिंग छोड़ो चलो हमारे साथ कहां आज कॉलिज का आखरी दिन है इसलिए हम सब मिलकर न गोल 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 दुनिया गोल है रॉक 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 दूनिया गोल है ये रापindre राप BIG गोल है प्यार से मिले जो यारो इक-डिक पल अनमोल है पुछे अपने इरादे हासले जवा है बसमे हमारे ये जमी आस्मा है नाचे ये कदम और काए ये जुबा अरे आज दुखले मश्किया राक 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 रॉल है ये दोल डोल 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 दोनिया दोल है ये राप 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 रोल है ये प्यार से मिले जो यारो इक एक पल अनमूल है लहरे ढूंडती है जिस तरहा से साहिल हम भी ढूंड लेंगे अपनी अपनी मन्जिल लहरे ढूंडती है जिस तरहा से साहिल हम भी ढूंड लेंगे अपनी अपनी मन्जिल लहरे जिस तना है हसी ये प्यार का समा अरे आज लूट लेंगे मस्तिया याँ! प्यार से मिलें जो यारों ते कि तो पना सनमाल है कर दो दोसे होले है चेराँ चरोटरोटर दोसे होले है ऊुरोट मुदंस पूरी फिल्मी दुनिया पहले से भी विराज मारा क्यों बे, कहा है तेरा वो मनारी इसके बीन पर तुम लोग नाशते हो बॉस यश लो आगया माइकल जेक्शन के ओलाद आओ यश आओ मेरा यह यार तेरे गाने की बड़ी तारीफ कर रहा था सिर्फ यही तारीफ कर रहा था या तुम भी मैं सिर्फ हसीन लड़कियों की तारीफ करता हूं यह गाने बजाने में मेरा कोई इंटरस्ट नहीं अब तुम क्या करोगे क्या करोगे से समाना मतलब मतलब हमाई पड़ाय अब खत्म हो चुकी है हम सब कल अपने अपने घर चले जाएंगे लेकिन तुम कहां जाओगे यह भी अपने घर जाएगा और कहां अच्छा इसका कोई घर भी है माफ करना यार मैंने तुम्हें आज तक घर जाते हुए देखाई नहीं ए सब सच बताना तेरा को इस दुनिया में है भी यह नहीं ए राजन अपनी जबान को बंद कर ले कहीं ऐसा ना हो कि यश को गुस्सा आजाए और तुम्हें अपनी मरमपट्टी करवाने का समय भी ना मिले अचल छोडक्ति जले चल चल फोगर तुम्हाचे मलफ है यह थी यह यादे इसके दयी विधी कि वे इसकी असली दय थी हमें हो में utro avecason akhiare with इस बुढाए को नफ्यार्व नंकली दादी पर द़ाखता हूं तुम्हारा अगर यहाद लिखाई दिया तो भूट्स करस। सूम्हार यहाद लिखेंगा। लिखो। सुम्हार छोड़ लिखो दिया। तुम लोगों को शर्म आनी चाहिए सब कुछ जानते हो फिर भी यश के सेंटिमेंट्स का मजग उड़ाते हो लेकन सर्थ मैं यश को तुम लोगों से जादा अची तरह जानता हूँ वो किसी के मामलों में दखल नहीं देता और तुम हो जिसकी दुख्ती राग पर हाथ रख देते हो तब ही वो बेचारा चीरचर और बदमिजाज हो गया है देवकूफ लोग अब क्लिर आउट अउट आउट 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 इडियोट्स इडियोट्स सिंदगी एक गीत है इसे होटों पे सजा ले घम हो या खुशी हो त्यार से गुन-गुनाने सिंदगी एक गीत है इसे होटों पे सजा ले घम हो या खुशी हो त्यार से गुन-गुनाने दिन हो या रात हो दिल की ही बात हो कोई ना जो सात हो गाहे जा हाई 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 एंजल हाई ओ जराम जी की राजिन भाईया ठीक है ठीक है चला हाई देख तू आउच कूपी हस क्यों रहा है अरे बात ही कुछ ऐसी है देख तू हसना बन करो गता बात क्या है मुझा मारेगा मारेगा कौन बहुत मारेगा कौपी मेरी समझ में तो कुछ नहीं आ रहा है कभी तुम हसते हो तो कभी कहते हो बहुत मारेगा बच्चे तुम्हारी तब्य तो ठीक है ना मेरी तब्य ठीक है लेकिन अगर मैंने तुम्हें पता दिया ना वो मुझे मारे रहा हुआ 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 ह देखो अगर मैंने तुम्हें बता दिया तो तुम्हें बहुत गुस्सा आएगा मुझे गुस्सा नहीं आएगा मेरे बाप तु बता बात क्या है आ रहा है गुपी खचा ठीक है मैं मैं बताता हूं सुनो राजन भाई वह बात यह है कि में गुपी को समझाती हूं राजन को बता दू बात क्या है बता दू अच्छा देखो एंजल कहती है इसलिए बताता हूं लेकिन सबसे पहले तुम्हें मुझे एंजल की गैरेंटी देने पड़ेगी कि तुम्हें नहीं मारों के अब बता बाथ क्या है थीटा परत पता आप चल बोल क्या कर रा भाउकसP क्या बाद हो एंजिल क्या हुआ वो क्या की मैंनी बता पाँ दी तुम बता क्या हुआ अपना वो राजय है उसका लेटर बॉक्स खुला था लेटर बॉक्स लेटर बॉक्स मैंने बंद करवा दिया अच्छा किया चलो क्या करना है अभी चलो अब हम चलते है एंजल पैकिंग भी बाकी है चलो चलो अरे देख के रहे चलना चलो तु एक दिन इतनी मार खागा ना राजन से अरे तु किस बात की चिंता है यार काका बेटा आज तु अपने खत के बारे मुझसे पूछेगा नहीं काका यतीमों और लावारसों के खत नहीं आया करते हैं नहीं बेटा मायूसी की बाते नहीं करते कहते हैं कभी के दिन बढ़े कभी की राते देख मैं आज तेरी लिए खत लाया हूँ हाँ क्या बेटा ये वही खत है ना जिसका तुझे पिछले चौदा सालों से इंतजार था वही है ना चिया बेटा येश आज चौदा साल के बाद मेरा खत पढ़कर तुम्हें ताजुद जरूर होगा मैं यादो के परदे पर तुम्हें खेलते कूटते और बड़ा होते देखती रही लेकिन हालात में मुझे कभी तुमसे मिलने नहीं दिया येश मुझे मालम है तुम पढ़ाई खत्म करके सीधा बंबई आ रहे हो यहां पहुंचो तुम मुझसे जरूर मिलना है तुम्हारी मां कल पना क्या हुआ येश फिर क्या सोचा तुने जाएगा अपनी मां से मिलने हाँ गोपी जाओंगा तुम्हे जरूर जरा मैं भी तो देखू उस मां को जिसे चौदा साल के बाद अपने बेटे की याद आई है मेरा भी यही मश्वरा है येश उस मां को जाके जरूर मिलना जिसने अपने आठ साल के मासूम बच्चे को अपने आप से जुदा कर दिया खेर कल तो क्या कर रहा है मैं कल सुभा ही बंबई के लिए रवाना हो जाओंगा और एंजल एंजल और जोदो सर मेरे साथ जाएंगे सर ने फैसला किया है कि रिटार्मेंट के बाद वो बंबई शेफ होंगे हाँ तू क्या कर रहा है तू कब निकल गए यहां से मैं कल शाम को तो फिर ठीक है मैं और एंजल तुझे तेरे रेस्टॉन में मिलेंगे परसूं ओके चल पैकिंग कर ले चल जल्दी गरू जल्दी लगता है कलपना आज किसी खास महमान का इंतिजार है इसलिए तुम्हार चेहरे पर खुशी के साथ साथ बेचैनी भी नदर आ रही है डादी आपने पिल्कुल ठी कहा जानते हैं आज कौन आ रहा है कौन यश यश अरे यहां तो चारों और यशी यश मौजूद है फिर तुम्हें किस यश का इंतिजार है डादी मैं अपने यश की बात कर रही हूं अपने यश की वह ऐसी तो तुम उस फक्कड के खून का इंतिजार कर रही हो डादी मैं विक्रम के खून का नहीं अपने बेटे का इंतिजार कर रही हूं चलो यही सही लेकिन एक बाद जरूर है तो कौडी का आदमी देखते ही देखते हमारे मुकाबले पर आकर खड़ा हो गया है हाँ डारी आप ठीक कह रहे है विक्रम ने पिछले 6 सालों में म्यूजिक कमपनी की दुनिया में तहलका मचा दिया है इसे तहलका नहीं हवा का जोका का हो जोका उजेसे ही आता है वैसे ही गायब हो जाता है अनो तुम और बिना इजाज़त के अंदर कैसे आए जिस इंसान की काम्याबी से आप लोगों को इतना डर लग रहा है मैं उसी विक्रम राय का बेटा हूँ यश यश कैसे हो तुम अच्छा बलकी बहुत अच्छा तुम्हें देखकर यकीन ही नहीं होता कि तुम वही कल के ना नहीं आईशो जिस कल की आप बात कर रही है वह बात 14 साल पुरानी हो चुकी है हाँ मैं जानती हूँ वाय डूंट यू कम इन तुम्हें यहां आने में कोई परिशानी तो नहीं होई नहीं डैरी ने गारी भेज़ दी थी अच्छा ये बताओ तुम्हें मेरे कभी याद आई या नहीं अगर यही सवाल मैं आप से पूछू तो चलो फ्रेश हो जाओ फिर खाना खाएंगे मैंने आज खास महिले बादाम की खीर बनाई है थैंक्यू थैंक्यू वरी माच अरे ऐसे क्या बात कर रहे हो मैं तुम्हारे मा हूं मा मा का अर्ज जानती है अब मा उस महान हस्ती का नाम है जो महिने तक अपनी आज़ात को अपने घर में पालती है उसे जन देती है उसकी परवरिश करती है अगर उसकी आज़ात को सुई की नोक के बराबर भी तकलीफ होती है ना तो मा का ने मा का कलेजा ममता से बढ़ जाता है अरे कैसी मा है आप जिसने अपने आठ साल के मासूम बच्चे को छोड़कर दॉलर से ब्यार रचा लिया देखो यश मैंने तुम्हें यहां जली-कटी बाते सुनने के लिए नहीं बुलाया है क्या करूँ 14 साल आपसे दूर रहकर कुछ ज्यादा ही बत्तमीज हो गया कोई बात नहीं अब सब ठीक हो जाएगा मैं 14 दिन में तुम्हारे दामन में इतनी खुशियां भर दूँगी जो 14 साल में तुम्हारे बाप ले ना दी हूँ वो कैसे बस तुम्हें अपने बाप का घर छोड़कर मेरे पास आकर रहना होगा अगर यही बात मैं आप से कहूं कि आप अपने बाप का घर छोड़कर मेरे पास मेरे डैडी के यहां रहे तो इंपसिबल मैं वहां एक दिन तो क्या एक सेकिन भी नहीं रह सकती आप आप तो अपने आप को भी नहीं जानती तो फिर मुझे क्या जानेगी यश मिस्स दौलत मंद मुझे अपना आतीत आज भी आद है मैं उसे भूला नहीं हूँ भगवान न करे जो मेरे साथ हुआ है वो किसी और के साथ हुआ अब आ गया दीजे मुझे मेरी दादी मेरा पेशाबरी से नजज़ार कर रही हूँ यश दादी यश अरे शंकर शंबू आया माजी तुम लोग ने यश की आवाज सुनी सुनी तो थे लेकिन अरे शंबू हम सब का बहम था यश बाबा की आवाज नहीं थी अच्छा अच्छा तुम लोग जल्दी से तियारी करो आता ही होगा चल चलो दादी कैसी हो दादी मेरा लाल आगया यश मेरे बच्चे दादी नदर नहीं आ रहे वो बिजने स्टूर्ट पर लंडन गये है कब तक आ जाएंगे वो आ जाएंगे आजकर में अच्छा तु ये बता कि तू हॉस्टल में मुझे याद करता था या नहीं दादी सच मानिये जितने दिन आपसे दू रहा न उतने ही दिन याद आया कि मुझे को जूटा कहीं का दादी सच मानिये अगर मेरा यकी नहीं आता तो एंजल से पुछ लो एंजल ये एंजल कौन है वो हमारे जोजफ सर है न उनकी बेटी है एंजल अच्छा तो ये अपनी एंजल को कल शाम को यहाँ खाने पे ले आना ओके नींदे चुराए जो राते जगाए जो नींदे चुराए जो राते जगाए जो बोलो बोलो वो है क्या L O V E मतलब प्या नींदे चुराए जो राते जगाए जो नींदे चुराए जो राते जगाए जो बोलो बोलो वो है क्या L O V E मतलब प्या बोलो वो राते जगाए जो बोलो वो राते जगाए बेचैनी सी रहती है खुद से बाती करती हो दिल में है इस हलचल सी छुप्तियों हे भरती हो मेरा भे है हाल वही जैसी तेरी कहानी है मीठा मीठा दर्द नया देखे कसक अंजानी है तारे गिनाए जो सपने दिखाए जो तारे गिनाए जो सपने दिखाए जो बोलो बोलो वो है क्या L-O-V-E मतलब्या क्या जो जो तारे जो जाने क्या दिल चाहे है मुझको समझना आए है कोई कोई रहती हो तनहाई मुझे भाई है एक नया एहसास है एक अनोखी प्यास है वे बस्तन मन रहता है वे खुद मेरी सास है कभी हसाए जो कभी रुलाए जो कभी हसाए जो कभी रुलाए जो कुल बुल हो है क्या अच्छा वाह गोपी, तुम्हारी रेश्वान का जवाब नहीं, इतनी बड़ी जगह, बाहर भी है, अंधर भी, अब तो हम यहार रोज मिला करेंगें, क्या समझें, नहीं समझें यहार, यहार, तुन्हें अभी तक बताया नहीं, तु अपनी ममी से मिलने काया था, क्या वहार, अमिन, एवरिटिंग नॉर्मल, नहीं यार, कुछ भी नॉर्मल नहीं था, ऐसा लगता है, उनका मजभ और इमान सब कुछ तौलत है, उस घर में वफा और जजबात नाम की हां मिली तो ठीक था, मेरे आने का बहुत इंतजार था उने, चानती हो गोपी, खाने पर उन्होंने मेरे लिए तरह तरह की डिशिस भी तयार की थी, आचा, यह तो मैं ही उनकी उमीदों पर पानी फिर के चला आया, वो क्यों, कहती थी कि तुम्हे अपने बाप का गर बहुत ही खतरनाक इंसान है, और मेरी ममी उन्ही के बताय हुए इशारों पर नाचती है, लगता है इसके नाना को मिर्ची का वन्टू का फोर दिखाना ही बढ़ेगा, हां, कुछ कहा तुमने, ने, कुछ ने, अपने नाना उर्फ कैलाश नाच साहे का फोन नंबर तो दे, क्यों, पहले फोन नंबर तो दे, बात में बताऊंगा, 626-1010, 626-1010, ओके, अरे हां मैं तो बताना भूली गया, दादीन आज तुम दोनों को डिनर पर इंवाइट किया है, हम दोनों को, या सिर्फ एंजल को, अरे नहीं आज, तुझे भी बलाया, लेकिन सॉरी या, मैं आज नहीं आ सकता, क्यों? एंजल, आज होटल में बहुत बड़ी पार्टी का आउर्डर मिला है, वो छोड़कर मैं नहीं आ सकता, प्लीज या, ट्राइटो अंडरस्टेंड, प्लीज, चल ठीक है, जैसे तरी मरसी, और एंजल, तुम सर को लाना मत बुलना हो, प्लीज, प मेरी मिर्ची तुझे चैन से बेचैन कर देगी देखना, रूश माफ केजिए, मैं तो भूली गया, यह बतागे, यह मिर्ची वाले की दुखान हो, अब यह भची की दुखानी है, क्या, एक्चैली, क्या है मुझे आज मिर्ची का भाव जानना है, मिसेर सुनो यह कोई बनिय की दुकान नहीं है समझे रॉंग नंबर है इडियट रॉंग नंबर अरे अभी अभी तो यह शुरू आते बुड़े आगे आगे देख मैं क्या करता हूं तेरा पुरा घर मिर्ची से ना भर दिया तो मेरा नाम भी गोपी नहीं है हलो येस यह बुड़े मिर्ची वाले की दुकान नहीं है न यह किसी बुड़े मिर्ची वाले की दुकान नहीं मेरा घर है चलिए घर ही सही लेकिन है तो मिर्ची वाले काई न वाट वाट शॉट नॉट वाट नतिंग डूइंग आप सिर्फ मुझे मिर्ची का भाव बताईए शट आप यह किसी परिये की दुखा नहीं है यह क्यलाशनात सहाय का घर है समझे बस्टर्ड आज के लिए बुड़े इतना ही काफी है तेरे लिए है हाँ दादी यहीं है मेरे वो सर जिन्होंने कभी मुझे पिता की कमी महसूस नहीं होने थी 14 साल सुख दुख में इनोंने मेरा साथ दिया मैंने इनका इससान जिंदगी पर नहीं बूल सकता माजी ऐसी कोई बात नहीं यह तो यश की महबत है जो मुझे इतनी रिस्पेक्ट दे रहा है जबकि सत तो यह है कि पिता की जगह सिर्फ पिता ही ले सकता है कोई दूसरा इ इनसान की होती है जो तारीश के काबिल होता है हलो एंपरीबड़ी विक्रम मां कैसी हो अरे याश अरे यह क्या कर रहा है यह सब बातें पुरानी हो गई है अब तो हाथ में लाएकरो हाथ और सुनाओ यहां कब पहुँचे कल सुबही वेरे गट जस्ति मोमेंट हलो हम बोल खैर आएंदा द्यान रखिएगा बाई अब सुना वेटा यह मेरी फ्रेंड इंजल यह हमारे म्यूजिक सर मिसर जोजफ एम जोजफ एम एक्स्क्यूज मी इसे कोई बात नहीं है मैं भी लंडन से पहुचा हूँ हाँ नहीं आफिकर मत किजिए आप कमाल टाइम से पहुच जाएगा आपको ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा ऑके बाई यह है मेरी मुजिक सर मिसर जोजफ रुटा जोजफ एम जुटिए प्लीकिए प्लीकिन तर्फ जिटा जुटा इसक्यूज में प्लीजू अलो जुटार, विस्टर वांग, वाइवा यू वाट, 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 थापन, वाट, प्लीजू सॉर्ए हम लोग फिर कभी बाते हैं करेंगे बेटर यश, enjoy yourself, please excuse me हाँ Mr. Wong, या, या, या माजी, हम चलते हैं लेकिन ये खाना तो हाँ फिर कभी आएंगे माजी बड़ा अच्छा लगाद, thank you for a very nice dinner माफ करना हाँ ने, कोई बात नहीं आना जबर बेटी है thank you very much, lovely lovely evening आना हाँ, बुला नहीं आएंग, आएंग, जी बुटाओ, दो बज गया है चल बुटे बुटे, उड़ जा, आज मैं तुझे सोने नहीं दूँगा हालो हालो, बुट्टा मिर्ची वाला घर पर है हाँ, बोल रहा हूं लगता है बुट्टा बहुत ब्यारी नीन में क्या चल बदा आज का मिर्ची वाला अब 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 तुपागल हो गया क्या अब अब उल्लू के पठ्थे राट के दो बजे मिर्ची का भाव पुछ रहा है अरे माई डियर बुट्टे मिर्ची का भाव जनने के लिए टाइम नहीं देखा जाता मूर देखा जाता है चल चल बदा बदा आज का मिर्ची का भाव क्या बता अरे भगल है इंसान यह कोई मिर्ची की दुखा नहीं यह कैलाश ना साहे का घर है गुस्ता नहीं कहीं अटैक आगिया तो मर्या का खामखा विल्यू शॉट अप क्या सुच रहे बेटा तादी ना जाने क्यों आज मुझे बहुत डर लग रहा है तुझे डर तु तो मेरा बहुत बेटा है और बहुत दुरों से तु डर डर के भाग जाता है वो तो ठीक है दादी लेकिन माई उसी की बाते नहीं करते बेटा तुझे तो जिन्दगी में बहुत आगे जाना है नमस्ते माजी आओ बेटी माप करना मैंने तुम्हें पहचाना नहीं जी मेरा नाम माँ ये आशा है मेरे ओफिस में काम करती है बेट वाशा हाँ हाँ बेट विटी वो माँ मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है हाँ कहो क्या बात है आप लोग बाते कीजिए मैं चलता हूँ नहीं याश तुम्ही बैटो माँ वो क्या है कि मैं सोच रहा था कि अब शादी भी शादी? तुने तो मैरे मूँ की बात चीड़ ली अब याश की शादी हो ही जानी चाहिए मैंने तो लड़की भी देख रखी है नहीं माँ मैं याश की नहीं अपनी शादी की बात कर रहा था इसमें हैरानी वाली क्या बात है? मैं हैरान नहीं हूँ, परिशान हूँ खेर अब तुने फैसला कर ही लिया है तो देर किस बात की? वो क्या है कि वो एक अर्चन है अर्चन? कैसी अर्चन? दरसल मैं चाहता था कि जब आशा मेरी पतनी बनकर इस घर में आए तो यश रुख क्यों गया? आगे बोल यह आगे क्या बोलेंगे दादी? इनके पास कुछ कहने के लिए अलफाज ही नहीं है हाँ दादी यह मुझे अपने घर से निकालकर अपनी दिल की दुनिया बसाना चाहते है यह सच नहीं है इस विग्रम मैंने तुमसे यह एक्सपेक्ट नहीं किया था आशा मैं जा रही हो आशा यह सच नहीं है आशा यही सच है आप मुझे अपने घर से निकालकर अपने दिल की दुनिया ही बताना चाहते हैं यह सच है कि मां आशा के साथ शादी करके कुछ दिन सुकून की सांस लेना चाहता हूं लेकिन यह सच नहीं है कि मैं तुझे अपने घर से यह दिल से निकालना चाहता हूं वाह बेटा वाह बहुत अच्छी भलाई कर रहा है तुम मेरे बच्चे के साथ पहले तो इसा भागय को 14 मरस का बनवास ने दिया और आप सारी जिंदगी का बनवास दे रहा मा तुम मेरी बात समझने की कोशिश तो करो मुझे कुछ नहीं समझ रहा अगर याश यहां से जाएगा तो मैं भी चली जाओंगी नहीं दादी आप यहां से नहीं जाएगी अगर यह घर छोड़कर कर जाएगा तो वह मैं हूँ याश हाँ दादी शायद मेरी जिंदेगी में माबाप का प्यारी नहीं डिखा हाँ तु ठीक कह रहा है बेटी तु ठीक कह रहा है देखो बेटे कुछ बातें ऐसी होती हैं जिन्हें कहा नहीं जा सकता सिर्फ समझा जा सकता है मैंने जो फैसला किया है वो तुम्हारी आने वाली जिंदगी में रोश्नी लेकर आएगा नहीं चाहिए मुझे ऐसी रोश्नी जिसे देखकर मेरे आखे चुदिया जाए नहीं चाहिए मुझे ऐसी जिंदगी जिसकी बुनियाद सोने और चांदी के सिक्क उपर रखी गई हो डैडी ऐसी जिंदगी लेकर क्या करूँगा मैं मुझे खुशी हुई कि मेरा बेटा इतनी बड़ी बड़ी बातें करना सीक्या है लेकिन साथ मैं इस बात का दुख भी है कि तुमने अपने डैडी को समझा ही नहीं समझने का मौका ही कब दिया है आपने मुझे डैडी बच्पन से लेकर आज तक मैं तनहायों के भवर में घिरा रहा लेकिन आपने मुझे कभी उस भवर से निकालने की कोशिश नहीं की यह सच है कि दौलत के नशे में मैं तुमसे बहुत दूर निकल गया था लेकिन यह क्या कम है कि हर वक्त तुम्हारा खयाल मेरा साया बनकर मेरे साथ रहा फिर आप मुझे क्यों आपने आप से दूर कर रहे हैं डैडी अब मैं यहां एक मिनट भी नहीं रह सकता दादी मैं यह घर छोड़के जा रहा हूं तुम पागल तो नहीं हो गए पागल तो मैं पहले था डैडी अब थीक हो गया हूं आज मुझे पता चल गया है कि मुझे अपनी मंजिल खुद तलाश करनी है क्या कहा यह तुम यहां से जा रहा है इस घर से जा रहा हूं दादी आपके दिल से नहीं नहीं बेटा लीज आदी I want to go मंजिलें तलाश करना इतना असान नहीं है जितना तुमने समझ रखा है उसकी फिकर आपना करें From this time onwards I will decide my own future Mr. Vikram Rai जिंदगी में पहली बार तुमारे मुह से अपना नाम सुनकर बहुत अच्छा लगा पहली बार मैसूस हुआ कि तुम इतने बड़े हो गए हो मा समझाओ इस बेवकूफ को इसे बाहर की दुनिया की खबर नहीं है लोग इसे सड़क पे खड़ा करके निलाम कर देगे कौन किसको निलाम करता है ये तो वक्त ही बताएगा हाँ आज मैं आपको इतना जरूर कहकर जाता हूं कि आज के बार लोग मुझे आपका बेटा नहीं आपको मेरा बाप कहकर पुकारेंगे उसके बावजूद भी बेटे तुम विक्रम राय के ही रहोगे इसलिए आखरी बार कह रहा हूं जाने से पहले सोच लो इस दुनिया का सफर तुम अकेले तय नहीं कर पाओगी एक तेरी रह गुजर ही नहीं जिन्दगी के निशा और भी है तूने छोड़ दिया मेरा दामन तो क्या आस्मा और भी है याश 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 पापा देखो कौन आया है अरे याश बेटे क्या बात है ऐसे लगता है तुम्हारा किसी से जगणा हुआ है पापा आज याश ने अपना घर छोड़ दिया क्या याश पापा लेकिन क्यों क्यों क्योंकि अब उस घर में मेरे लिए कोई जगा नहीं है अगर याश इस तरह तुम सर आप प्लीज मुझे उस घर में वापस जाने के लिए मत कहिएगा मैं आपके पास बहुत उमीदे लेकर आया हूं सर याश क्या आप मुझे बता सकते हैं कि निकलते हो सूरज में और दूपते हो सूरज में क्या फर्क होता है पेटे निकलता हुआ सूरज अपने साथ कुछ उमीदें लेकर आता है और दूपता हुआ सूरज अपने साथ कुछ आशाएं लेकर चला जाता है तुम्हें कौनसे सूरज की तलाश है मैं बताती हूं पापा यश को एक ऐसे सूरज की तलाश है जो कभी न डूड़े 2400 गंटी चमकता रहे यश कई आलों की दुनिया से निकल कर हकीकत की दुनिया में चले आओ तभी पता चलेगा पेटे एंजल बिलकुल ठीक कहती है आम्याबी उसे को हम सफर बनाती है जो समय के साथ साथ उसके कंदे से कंधा मिला कर चले जैस तुम्हारे गले में एक नहीं का चुरों का चुन वह हुप्त हुस्टार तुम्हें ओन लेकिन मैं ये कमी पूरी करूगा बेटे कल तो मेरे साथ चलोगे मैं तुम्हें नेचर से, खुद्रत से, प्रकृती से बहुत कुछ सिखाऊँगा मैं तुम्हें सिखाऊँगा कि लोगों के दिलों पर कैसे राज करते हैं ये मत बूलो पेटा, तुम्हारा नाम कामियाबी है, सक्सेस है, याश है सुनो पेटा, कोयल की कूक को सुना पेटे कहने को तो ये परिंदा है लेकिन इसकी आवाज में कितना सुर है और ये सुर इसे विरासत में पुद्रत ने दिया है पेटे, ये क्यों गाती है? ऐसे के लिए? शाहरत के लिए? नहीं ये इसने गाती है क्योंकि इसकी रूह में, इसकी आत्मा में सुरू का खजाना है बिटा, सुरू का खजाना है He sings to the glory of God और अगर तुमने गाना है इसी तरह गाना है कड़। रॉको गण की टाप को सुरू। रिटी ये तीन ताल है ये थीन ताल था, ताह सिल्ढ़। तर दिन न गीन दागे तॉ हाहा पटी Music is a gift from God यह भगवान की देन है पटी यह पूजा है इबादत है यह प्रातना है और यह तुमारा भविश है ये लो बेटा ये लो और भूल जाओ जमाने को बस ये समझ लो के तुम हो और तुमारा जंगीत है जंगीत है कर दो कर दो हरे, तुम अभी तक घर नहीं गई? मुझे तुम से एक बात करनी है कहो, क्या बात है? मैं तुम से शादी नहीं कर सकती वजे? मैं नहीं चाहती कि मेरी वज़े से बाप बेटे के बीच में कोई दरा रहा है आशा? क्या तुम भी मुझे यश की तरह गलत समझ रही हो? मैंने तुम से पहले ही कहा था कि शादी के बाद हम सब साथ मिलकर रहेंगे हाँ तुमने कहा था, लेकिन मैं नहीं चाहता हूँ कि हमारी शादी के बाद यश हमारे साथ रहे तुम क्यों नहीं चाहते जब मुझे साथ रहने में कोई आतराज नहीं? इसमें कोई शक नहीं कि यश अपनी मां से नफरत करता है लेकिन इसका ये मतलब हर्किस नहीं कि वो तुम्हें अपनी मां समझ कर तुमसे प्यार करेगा ये तुम कैसे कह सकते हो? मैं यश को इतना प्यार देती कि वो मुझमें अपनी मां का रूप देखने में मजबूर हो जाता हूँ इस तरह की बाते कहानी किस्सों में अच्छी लगती हैं हकीकत की दुनिया में नहीं ये तुम्हार वहम है देखो आशा मेरी बात समझने कोशिश करो कल जब यश की शादी होगी तो उसकी पतनी कभी तुम्हें अपनी सास एकसेप्ट नहीं करेगी क्यों नहीं एकसेप्ट करेगी जब यश मुझे अपनी मा समझेगा तो उसकी पतनी भी मुझे अपनी मा समझेगी नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा तुम आजकल की लड़कियों को नहीं जानती वो किसी के घर की बहुबाद में बनती हैं और सास ससूर से अलग रहने के सपने पहले देखने लगती है लेकिन सभी लड़कियां एक जैसी तो नहीं होती आशा तुम ये भूल रही हो कि तुम्हारा और यश का सवतेला रिष्टा आगे चलकर तुम दोनों के बीच में दरार पैदा कर सकता है नहीं विक्रम ये तुम्हारा वहम है लेकिन देखो विक्रम माजी और यश तो यही सोचेंगे ना कि मैंने तुमसे कहा कि पहले यश को घर से निकालो फिर मैं तुमसे शादी करूँगी लेकिन आशा मैं विक्रम मैं अगर तुमसे शादी करूँगी तो माजी के आशिरवात से और यश की मर्जी से वरना आप, हम दोनों की रास्ते अलग-अलग है, गुड़बाई आशाब ये क्या हुआ, जान क्या हुआ, रिम जिन ये सावन बरसे पेचेन बेकरार दिल, कबसे मिलन को तरसे होटों पेचेन बेकरार दिल, कबसे मिलन को तरसे, होटों पे हसी की लावना जाने जान क्या है क्यां है क्यां है कर दो कर दो कर दो हुआ है बहके हुए दिल के ये अरमान है नाता हो तुम हम भी दो अच्छान है हाँ धन्दी हवा कहती है बोलो ना क्या तेरे बिना जीना नहीं साथिया तुम भनके नशा अच्छा जाना जाने जान ये क्या हुआ जाने क्या हुआ प्रिम जिल ये सावन बरसे पेचैन भी करार दिल कब से मिनन को तरसे होटों पे हसी खिलाना जाने जान हुआ जाने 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 जान जान। हुआ है हम तुम है सपनों के एक गों में यू ही रहे हम धूप में छाओं में होखो ओ गई मैं तो तेरी खुब में तू ही तो है दिल की किताब में खुश्बू की तरा लहराना जाने जान ये क्या हुआ जाने क्या हुआ रिम जिम ये सावन बरसे बेचैन बेकरार दें कबसे मिलन को तरसे प्रिम जिम ये सावन बरसे पेचैन बेकरार दिल कबसे मिलन को तरसे फोटों पे हसी किलाओ ना जाने जान जाने जान जाने जान मा लिक्राब तुम अभी तक सोई नहीं? तुम भी तर नहीं सोई मैं तो काम बगारा में बिजी रहता हूँ तुम तो सो जाय करो मेरी आखों की नीन तो मेरा यश ले गया अब सो गई तो जिंदगी भर नहीं उठ पाऊंगी प्लीज मा ऐसा मत कहो अगर अपनी मा का इतना ही ख्याल है तो मेरा यश मुझे ला दे यश तो आही जाएगा मा लेकिन मैं इस वक्त आपसे सिर्फ इतना कहने आया हूँ के मैंने शादी ना करने का फैसला किया हाँ हाँ माँ मैं शादी के बिने जिंदा रह सकता हूँ और यश के बिने नहीं हाँ बगवान तेरा लाख लाख चुकर है तुने मेरे बेटे को गुम्रा होने से बचाया लललललल अलो क्या बुद्धा मिरजी वाला बातरूम में वो तो ठीक है तुझे कैसे मालूम मैं बातरूम में हूँ ऐसे ही अंदेरे में तीरी सोडा माईडियर बुद्धे बुद्धा तु बुद्धा तेरा बाप बुद्धा तेरा पूरा खांडान अरे यह कैसे हो सकता है मैं तो अभी जवान हूँ जवान नहीं वलकि छोड़ा छोटा नननननननना बच्चा हूँ इसलिए रोटी को टोटी और पानी को ममम कहता हूँ अरे हाँ पापा ने पुतवाया है आज मिलती था बावत्या है मुझे बाफ कर दे मेरे भाई अरे मैंने तरह क्या बिगाना है अरे तु सलस्ता क्यो नहीं अरे मैं संगीत बेशता हूँ मिर्ची नहीं अच्छा, तो मेरा आइडिया सही निकला तु संगीत के बहाने लोगों की आखों में मिर्ची जोगता है और दोनों हाथों से धन बटोरता है लेकिन लेकिन वेकिन और जब तु लोगों की आखों में मिर्ची जोगता है तो मिर्ची भी खरीता होगा और मिर्ची खरीटता है, तो मिर्ची का भाव भी मालू होगा, आप फॉरण बता दे मिर्ची का भाव क्या बुट्टे, काश, तु मुझे एक बार बता दे, कि मेरा फोन नंबर तुझे किस ने दिया है, मैं तुझे मिर्ची तो क्या, गरमे सले का भी भाव बता दूगा, आप मुझे जरह मिर्ची का भाव बता दे, का करूँ है, यह, कहां खोई हुए थे? कहीं नहीं कहीं कैसे नहीं मुझे सब पता है तुम अपने डाडी में खोई वे थे न तुम्हें कैसे बता चला गिटार पर अपने डाडी की धुन जो बजा रहे थे क्या समझे नहीं समझे तुम चीज क्या हो यार वेल एक बात पुछो हाँ हाँ पुछो जब तुम स्टार बन जाओगे तब तुम्हारे नाम की तो चारो तरफ धूम बच जाएगी हो सकता है फिर लड़क्या तुम्हारे चारो तरफ घूमकर आटग्राफ प्लीज आटग्राफ प्लीज करेंगी हाँ लेकिन तुम क्यो जल रही हो हाँ जले मेरी जूती लेकिन मुझे तो जलने की बुआ रही है देखो यश मैं सब कुछ बरदाश कर सकती हूँ लेकिन किसी भी लड़की को तुम्हारे आसपास देखकर मेरा बिल जल जाएगा वो क्यों वो इसलिए क्योंकि आज कल की लड़किया जहां तुम जैसे चिकने चेरों को देखती है न वहीं स्लिप हो जाती है तुम हस रहो देखो यश तुम मुझे नहीं जानते अगर किसी लड़की ने तुम्हारी तरफ आख उठाकर भी देखा ना तो मैं उसे कच्चे अमरूत की तरफ खो जाओंगी क्या समझे नहीं समझे अच्छा अच्छा बाबा समझ गया चलो अब उसकल आकर दिखा दो पहले वादा करो कि तुम किसी लड़की से बात नहीं करोगे अच्छा बाबा वादा ऐसे नहीं मेरे हाथ में हाथ देकर वादा याश अलब यू गुरीवनिंग गुरीवनिंग बिटे देखो कौन आये हैं यह शराफात अली साहब है म्यूजिक की दुनिया के सबसे बड़े प्रमोटर आदाब आदाब बंदे को शराफा तली बिन अजाका तली कहते हैं सारा हिंदुस्तान जानता है कि खाकसार मौसीकी का दीवाना है जोजफ मिया ने जब तुम्हारी गायकी के पुल बांद दिये तो मैं फॉरण समझ गया कि तुम्हें एक होनार और काबिले तारीव गायक होगे इसलिए मैंने फॉरण तै कर लिया कि तुम्हारा स्टेज शो करवा के ही दम लूँगा और अगर जरूत पली तो तुम्हारे गानों की आनन फानन में होता है यानि की फटाफट इसलिए मैंने तै कर लिया है कि तुम्हारा पहला स्टेज शो अगले हफ्ते होगा अगले हफ्ते जी हाँ अगले हफ्ते वो तो ठीक है शरावत भाई लेकिन इतने शौट टाइम है जीओ हजारों साल जीओ मिया सारा हिंदुस्तान जानता है कि शरावत अली बिन नजाकत अली अपनी जेब में अलादीन का चराग लिए फिरता है जेब में हाँ डाला चराग बहार निकाला खिसा जिन हाजिर हुआ और आनन फानन में काम शुरू यानि की फटाफट एक वाँ खिर्डाभ चराब तो खिर्डू तो खिरू याक जाने काम शुरू खिर खिरू, एक जाने टो, खिरू, तो, गो, खिरू, जाने काम शुरू Friends, are you ready for the music? Yeah! Yeah! One, two, three, four! अरे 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 फेर क्योश दो अब मेरा जिया एक लाड़ की ने तेरा दिल मेलिया या रोना जाने मुझे क्या हो गया एक लड़की में तेरा दिल ले लिया लगे क्यों ना अब मेरा जिया एक लड़की में तेरा दिल ले लिया नेंद काईन मेरा चैन रिकाया में पापापापापापागल हुआ या रोना जाने मुझे क्या हो गया पिकलान कीने तिरा दिल लेलिया हर लगे यूना अपमें राजिया पिकलान कीने तिरा दिल लेलिया सपनों में भी वो आए दिल ठक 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 धड़काए मुझे सारी राज़ जगाए तू के आता मसिय प्यारे हर तरफ नजर वो आए मुझे उसकी याद सताए उसके मिन जिया न चाए तू के आप से प्यारे मुझे प्रेम काटो गिल लगा पागल हुआ, यारो ना जाने मुझे क्या हो गया एक लाड़की में तेरा दिल में लिया लगे क्यों लाब में राजिया एक लाड़की में तेरा दिल में लिया एक लाड़की में लिया उन होटों के अंगारे, उसके में नाकचदारे करते हैं मुझे इशारे, तेरे बज़गे बारा प्यारे जब छुप जाएं चांड सितारे, जब सोचाएं सारे नजारे छुप के से मुझे पुकारे, तेरे बज़गे बारा प्यारे मैं होती बाना नया नया मैं बाबाबाबाबागल हुआ या रोना जाने मुझे क्या हो गया देख लाड़ की ने तेरा दिल में लिया अरे लगे क्यों ना अब मेरा जिया देख लाड़ की ने तेरा दिल में लिया या रोना जाने मुझे क्या हो गया पित लाड़ की ने तिरा दिल नहीं या लगे क्यों ना अब मेरा जिया पित लाड़ की ने तिरा दिल खेलिया वाह बरकुर्दार वाह तुमने तो वो कर दिखाया जो लोग सालों साल नहीं कर पाते सुभान अल्ला अल्ला तुम्हें नजरे बस से बचाए तुमने अपने नाम की इज़त रख ली अरे जिधर भी सुनो यश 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 के नारे गूंज रहे हैं यह सब तो आपी की मेहनत का नतीज़ा है श्राफत अंकल अगर आप मुझे प्रमोट ना करते तो मैं इस मुकाम श्राफत नहीं पहुंच पाता नहीं वर्खुर्दार नहीं मेरी क्या हस्ती श्राफत भाई ये भी तो सच है कि आप वो इंसान है जिसने बिना सोचे समझे यश पर लाखों रुपए लगा दिये अरे आपकी जगह कोई दूसरा होता तो इतना बड़ा रिस्क न लेता जो मैं बंगले में रहने के लिए स्टार नहीं बना बंगला तो पहले ही छोड़कर मैं यहां आया हूं मुझे बंगला नहीं बल्कि एक ऐसा घर चाहिए जहां पर प्यार के पेड लगे हूं मोहबत का दरिया बैता हूं सुकून की थंडी हवा चले और यह सब मुझे इस खर से निकालना ही चाहते हैं तो साफ साफ कहते हैं वैसे आप मुझे जानते हैं सिर ये सब कुछ मैंने पैसों के लिए कि यह पैसा ही तो है जो इंसान को इंसान से दूर करता है जी हजारों साल जी वा बर्खुदर वा तुम भी अपने भाई निकले सारा हिंदुस्तान जानता है के शराफात अली बिन अजाकत अली ने पैसे को कभी पैसा नहीं समझा हर जाई समझा तोगी आज ये जेब में तो तरक्की करो, अच्छा मैं चलता हूँ, और हाँ याद है ना, कल सुबा दस बजे टीवी वाले तुम्हारा इंटर्वी लेने आ रहे हैं, भाईयों और बहनों, आज आपके सामने में एक ऐसे महान कलाकार को लेकर आई हूँ, जिसने बहुत थोड़े समय में अपनी उमर से कह जादा यश प्राप कर लिया है, कितना अजीब इत्तफाक है, इस कलाकार का नाम भी यश है, यश सबसे पहले मैं आपसे यह पूछना चाहूँगी कि आपका नाम यश किसने रखा, ये नाम मेरे हिस्से में आना था, सो आ गया, मैं आभारी हैं इस उपरवाले का, जिसने म मैं रह नहीं सकता हूँ, जैसे, सबसे पहले मेरी दादी, जिनका अशिरवाद साय की तरह हमेशा मेरे साथ रहा, उसके बाद मेरे गुरू मिस्टर आर्केर जोजफ, जिन्होंने बिना किसी लालच के, मुझे संगीत की शिक्षा दी, एंजल, जिसने बच्पन से लेकर यह वही शराफत अंकल हैं, जिन्होंने मेरी आवाज को मेरे चाहने वालों तक पहुचाया और आपकी माता पिता? माता पिता, यह दोन आम ऐसे हैं, जिनका जिक्र मैं करना तो नहीं चाहता था, लेकिन जब आपने पूछी लिया है तो बताय देता हूँ मैं बहुत छोटा सा था, जब मेरी मा मर गई उसके पिता ने उसे चांदी के कबर में तफना दिया और रहा मेरे पिता का सवाल? वो इस दुनिया के मेले में कहीं खो गए है मैं उन्ही की तलाश कर रहा हूँ शाद कभी मुझे मिल जाए बलराज, तुम भी क्या भही सोच रहे हो जो मैं सोच रहा हूँ बेलकुल ठीक समझा आपने डाड़ी याश हमारे काफी काम का साबित हो सकता है वो कैसे? वो ऐसे कलपना तुम्हारा बेटा कामियाभी की सीडिया चरता ही चला जा रहा है आज उसकी आवाज ने चारो तरफ धूम मजा रख लिए अगर हम थोड़ी अकल से काम लें तो उसकी आवाज के सहारे हम अर्बो रुपय कमा सकते इंपासिबल डारी अभी आपने देखा नहीं उसने जीते ची मुझे तो मारे डाला आपसे भी नफरत करता है वो वो मुजिक कमपनी हमारी होगी हम उसके गले की मुह मांगी कीमत देकर उसकी आवाज खरीद लेंगे वो पिकने वाला नहीं है दौलत अपने आगे बड़े से बड़े सुर्मा को घुटने टेकने पर मजबूर कर देती है विक्रम से भी एक गलती हुई थी लेकिन आज उसे अपनी गलती का है लेकिन दादी आज मैं जिस मोड़ पर खड़ा हूँ वहां से लोटके जाना ना मुमकेन है विक्रम पहले से ही बहुत परेशान है यार और उपर से तेरा गम दादी मेरा गम तो समझ में आता है लेकिन ये परेशानी वाली बात समझ में नहीं आई अब क्या बता हूँ बेटा विक्रम को पूरे तीन करोड का नुकसान हुआ है और अभी पूना की फैक्टर में भी आग लग गई वो कैसे क्या जाने के ऐसे हर रोज कुई ने की नुकसान होता जा रहा तो कभी कमपानी में म्यूजिक की चोरि कभी हरत आल कभी महशीनों के गराबी समझ वे नहीं अगहा धा क्या धशिय लगता है तैरी के खिलाव साज़िश हो रही है ट्यारी, हम अपने मकसद में 50% कामयाब हो चुकी है, बाके 50% वो भी जलकी कामयाब हो जाएंगे कल्पना, तुम्हे वो 50% कामयाबी तब तक नहीं मिल सकती, जब तक तुम यश को अपने साथ न मिला लो मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है, आप क्या कह रहे हैं अपनी समझ के आँखे खोल के जड़ा गौर से देखो कल्पना, कामयाबी दर्वाजे पर खड़ी तुम्हारा इंतजार कर रही है, मेरी बात मानो, यश को इमोशनली ब्लैक मेल करके उसे अपनी कंपनी में काने के लिए मजबूर कर दो लेकिन तैरी यही मौका है कल्पना, यश अपने बाप से नाराज है, इस मौके का फाइदा उठाओ, उसे बुलाओ और उसे बात करो क्या बताओ एंजल तुम्हें, लंडन में मैंने तुम दोनों को कितना मिस किया है, सेच, सीरियसली, अच्छे यह बताओ, क्या लंडन में यश के कानों की धूम मची है, धूम, अरे ऐसी वैसी नहीं कममाल की, अरे हमारा यार वहां लंडन में भी लोगों को दिलों कर अरे लोग आगया स्टार, यश, हाई जोपी, क्यासा है तुमोटू, ए तरफ फिट ने, क्यासा है तु, बैट बैट, बैट के बादे कर ते, बैट, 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 कितना स्माट है न, जी चाहता है यश को देखकर पच्स जान देदू, जान देने से क्या फाइदा मेरा बस चले, तो जालम को लेकर कहीं भाग जाओ, चल चल के बात कहते हैं, बस चल रहा था, अब तू आगया न, अब तो दोड़ने लगेगा, मेरे यार, दोड़ने लगेगा Excuse me, please, yes, मुझे आपका ओटोग्राफ चाहिए Sure, why not, and what's your beautiful name? Taksha, he's so sweet Love Love Taksha Will you have coffee with us? Oh, sure, why not Excuse me, please Yeah, you're a star, right? Try it, please Mega Angel, you're a hero. Yeah, come on, cheer up Angel, come on Yaaah, haa, haa Guys, key, run Go Eegman, coffee ko touchka deize Kali touch karoo Hahaha He's exfit, please, you now Sure, sure, why not Thank you Can I kiss you? Hey Why not, why not कि आपना फॉन नमबर देंगे? फॉन नमबर? नहीं नहीं मेरी मम्मी बुचा मारेज़् ओके गर्ल्स उसी यू बाइ भाइ आयाय अभाइ हलो आव मेरे किशन कनईया मिल लिये गोपिसएट और अपनी रादा को पूरे हाँ गोपी, मुझे कोई जलने की भू आ रहे है तुझे नहीं आ रही जली मेरी जूती गोपी, थैंक्स व दी इवनिंग मैं जा रही हूँ, बाई अरे अरे तुम का जली जहनुम में, बाई अरे अरे तुम का जले जहनुम, अरे देखता नहीं मणा का मूड कराव है मैं उसे समंदर की हवा खिला के आता हूँ, बाई अरे उटके एंजल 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 इंजल एंजल एंजल कर दो कर दो कर दो कर दो सुबा सुबा जब खड़की खोले सुबा सुबा जब खड़की खोले बाजु वाली लड़की हाई सुबा सुबा जब खड़की खोले बाजु वाली लड़की हाई तिल मेरा बोले hello how are you How are you तिल मेरा बोले hello how are you सुबा सुबा जब घर की खोले बाजू वाली लड़की हाए सुबा सुबा जब घर की खोले बाजू वाली लड़की हाए तिल मेरा बोले hello how are you तिल मेरा बोले hello how are you तिल मेरा बोले hello how are you आँख चुगा के आँख मिलाए आँख मिलाके जब समाए कर देख नहुहां उर ये लोगने अट्र ते तेरे से अंधि कर देख शया हम उर ये लुब 혁ं कर देख टらगने आसे फारतों एला हम ये कर देख दो पीफ टे बाला दूर से मैं देखता हूँ बात होगी कैसे आचू बाचू वाले सारे देखे मुझको ऐसे कभी मैं बोलू तो बोलाजा जाए बात करू तो थमठम जाए दिल मेरा बोले Hello How are you? सुबा सुबा चंची की घोले पाझूवाली लंकी आए दिल मेरा बोले Hello How are you? दिल मेरा बोले Hello How are you? जुम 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 इस दिन तु मुझसे तक्रा गया न, वो दिन तेरी जिन्दगी का आखरी दिन होगा, आखरी लगता है बुटे, आज तेरे खाने में कुछ ज्यादा ही मिर्ची डल गई है, इसलिए तुझे अपने जिन्दगी का आखरी दिन यहाद आ रहा है बुटे, एक काम कर अपने हाथ में जो मिर्ची है न, खा ले शंकर, तुम मिर्ची खरी दे जाधन बाजार में, एक बार पूछन भईया, यह मिर्ची का भाव क्या है यश, my son Don't touch me, मैंने आपसे मना किया था मुझे मालूम है कि तुमने मुझे मना किया था कि तुमसे मिलने की कोशिश ना करो मगर क्या करूँ, आखरकार तुम्हारी मा हो न, इसलिए मुझ से कलपना जी, आप जूट बोलकर मुझे ही नहीं अपने आपको भी दोका दे रही है नहीं बेटा, मैं सच कह रही हूँ I love you a lot यकीन करो जब मुझे पता चला कि तुम्हारी पिता जी ने तुम्हारी अपनी घर से निकाल दिया है तो मुझे बहुत दुख हुआ Yes For your kind information, तैड़ी ने मुझे घर से नहीं निकाला मैंने खुद उनका घर छोड़ा बहुत अच्छा हुआ कि तुम्हे उस आदमी का घर छोड़ दिया, बेटा अब मुझे ही देखो अगर उस आदमी का घर ना छोड़ती तो अब तक तो घुट-घुट के मर चुकी होती उसने मुझे पर बहुत सुखी है बस बहुत नातक हो चुका Now come to the point पेटा मैं चाहती हूँ कि तुमाहे साथ बिजनस करूँ लेकिन मैं आपके साथ कोई बिजनस नहीं करना चाहता लेकिन क्यों मेरी मर्जी बेटा, बिजनस में मर्जी नहीं सिर्फ फाइदा दिखा जाता है फाइदा येश, ये मिस्टर गौतम कुमार है हलो ये समझ लो कि ये मेरे राइट हैंड है जितना मैं अपने आप पे भरोजा करता हूँ उतना ही इन पे भी तो यही है वो आस्तीन का साम जिसका मेरे डैडी को बरबाद करने में हाथ है आप ठीक कहती है बिजनस में सिर्फ पाइदा देखना चाहिए चलिए मैं आपकी बात मालने था बोल कितने मैं बिका तू क्या कीमत लगवाई है तुने अपनी और एक कमबख्त अगर तुझे बिकने का इतना ही शौक था तो मुझे बताया होता मैं तुझे सोने के सिक्कों में दुलवा देता मगर उस्वा न करता बहुत खुश था मैं तेरी काम्याबी से उससे भी जादा खुशी इस बात की थी कि तुमने शराफत अली जैसे इंसान का दामन थामा था मगर यह जानत तुझे क्या सूची कि तुने मेरे ही दुश्मनों के आगे माथा टेक दिया उन दुश्मनों के आगे जो मेरी तबाही के लिए जिम्मेदार है वा पेटा वा शाबाश बहुत अच्छा सिला दिया है तुने मुझे मेरे प्यार और मेरी परवरिश का विकरिम साहब आपको जरूर कोई गलत फहमी हुई है याश आपके खिलाफ नहीं जा सकता जोजफ साब आप जानते ही यह क्या है यह वो एगरिमेंट है जो इसने केलाश और कल्पना की साथ किया है और उन दोनों बाप बेटी ने यह एगरिमेंट मुझे तोफ्य के तॉर पर बेजा है देखें से आप यह एग्रीमेंट जाली भी हो सकता है। एग्रीमेंट जाली हो सकता है लेकिन इस पर किये गए सिनकेशर जाली नहीं हो सकते specify देखिए, विक्रिम साब मैं आपसे ज्यादा नहीं कहूंगा सिर्फ इतना कहूंगा कि कभी कभी इंसान जो देखता है वो सच नहीं होता वो आँखों का धोका होता है आँखों का धोका इस तरह की बातों से आप इससे बहला सकते हैं मुझे नहीं मिस्टर जोजफ आज मेरे अपने ही खून मेरे खिलाफ बगावत का एलान किया है वाह बिटा वाह बहुत सुकून पहुजाया है तुमने मेरे दिल को अगर पीछे मत अटना अगर अबे भी कोई कजर बागी रह गई हो तुमसे भी पूरी कर लेना यश यह सब क्या है यश मेरे डैडि के खिलाफ साजेश का जाल बख्रा जा रहा है और मैं उसे काटने की कोशिश कर रहा art मैं कुछ समझा नहीं किलाश नात और कल्पना मेरे डैडि को परबाद करना चाहते हैं लेकिन मैं ऐसा जानता हूं कि रकम बहुत जयादा है, लेकिन मैं आपको इन 3 करोड के 10 करोड बना दूगा लेकिन इस बात की क्या गरेंटी है कि जो तुम कहे रहे हो वह सही है आप लोग शायद भूल रहे हैं कि हमारा एक अग्रीमेंट हुआ था उस अग्रीमेंट के मताबिद कंपनी का हर बड़ा और है प्रेसिशन मैं लूगा हाँ हमें याद हैं लेकिन फिर भी हम लोग यह जानना चाहेंगे कि तुम्हारी ये करोडों रुपे कमाने वाली स्कीम है क्या हाँ क्यों नहीं एक्चली मैं मिस्टर कुलदीप सिंग के साथ अमेरिका यूरप और साउथ आफरीका में टूर करने का प्लैन कर रहा हूं इससे हमें करोडों का फाइदा होगा और ये फाइदा हमें हिंदुस्तानी रुपेयों में नहीं बारन करंसी में होगा वो तो ठीक है लेकिन सोच लीजे कहीं ऐसा नहों आपको बाद में बचताना पड़े मेरे खयाल से यश सही कह रहा है हम यसे तीन करोड रुपेय दे देनी चाहिए जैसी तुमारी मर्जी क्यों बलगार्स तुमारे क्या खयाल है हाँ आइडिया तो बुरा नहीं है ठीक है यश तुम्हें कल तीन करोड रुपेय मिल जाएंगे यह लो खुल दीब यह रहे दस लाख रुपए अगर तुम चाहो तो गिल लो क्या बात करने जोजफ साब मुझे आप पूरा भरुसा है अब आप यह बताए कि मुझे करना क्या है फिलाल तुम यह रुपए लेकर और यह तुम्हारी जूरत पड़ी तो मैं तुम्हें बुला लूँगा थेंक्यों थेंक्यों यह यह हमारी पहली चाल है उसक्ति ही भाख कंई तुमने इन्हें सारी बाद समझा दी है ना ये सर माफ कीजिए ये साब हम लोगों की समझ में अभी तक ये बात नहीं आई आप अपने ही गायोए गीतों के डुप्लिकेट कैसे निकल बाना क्यों चाहते हैं आप लोग आम खाई है जनाब गुटली गिनने से आपको क्या मतलब आप जरा सोच लीजिए पहीं ऐसा नहों के कोई दूसरा डिस्ट्रिबूटर यश के गानों की पायरेसी कर ले और आप लोग हाथ मलते रह जाएं नहीं नहीं जूजफसाब आप गलस समझ वेरे कहने का मत दिखने में तो यह चोटा सा डिबबा है मगर इस चोटे से डिबबे में करणों रुपे तबे हैं यह वो बारा सूपरेट गाने हें जो मैंने के सीरीज के लिए रिकॉर्ड किये हैं ये गाने अब सक मार्केट में रिलीज नहीं हुए लेकिन हमें करना क्या होगा आपको इस कैसेट को मार्केट में रिलीज करके जितना हो सके इतना धन बटोना होगा इससे आपको क्या फाइदा होगा सर मन की शांती एनीवे इन गीतों की बिग्री से जो मुनाफ़ा होगा उसका 60% मैं रखूँगा बाखी 40% आप लोग आपस में बाट लीजएगा वेल, जेटल्मेन क्या ख्याल है आप में होगा हमें मनूरत कल्बना हमें पता लगना चाहिए कि आखिरकार वो कौन आदमी है जिसने हमारी आखों से सुर्वा निकाल कर भूल जौकने की कुशिश की है ड्यादी जो हो ना था वो तो हो गया है अभी आगे का सूचिए हमारा सारा स्टॉक धरका धर अड़ा रहे गया और डुपलिकेट कैसे मांखे में खुले आम बेक रहे हैं येश तुम्हारी नजर में वो कौन हो सकता है मेरा शक्त छे आदनियों पर जाता है नमबर एक मैं नमबर दो आप मैं नमबर तीन नाना जी आप मैं नमबर चार मिस्टर बलराज पांच मिस्टर वर्मा गौतम वर्मा और नमबर छे हाँ हाँ आके बोलो विक्रम राय यह तुम कैसे कह सकते हो कि यह काम विक्रम ने किया है बिजनेस में सब कुछ जायद होता है दौलत ऐसी चीज़ है जो बड़े-बड़ों के एमान को डामाडोल कर देती है हमारा कोई खास आदमी विक्रम राय से मिलकर उसका फाइदा और हमारा नुक्सान करा रहा है यश अगर ये काम तुम्हारे बाप ने किया है तो इतना याद रखना वो मेरे जहरीले तीर से बच नहीं पाएगा हलो मिस्टर यश हलो मिस्टर महरा हम लोग आपी का इंज़ार कर रहे थे यह है मेरे गुरू मिस्टर आर के जोजब इम दिनेश महरा अब आप बताई मुझे क्या करना होगा बस सिर्फ इतना क्यलाशनात और कलपना ने पारशी करके जो कालादा ने खटा किया है वो कहा है और कुछ होगी हाँ आपसे एक और जरूरी बात करनी है आपको याद होगा कि मेरे और के सीरीज के बीच में एक एग्रिमेंट हुआ था जो आपने बनाया था जिहां इयाद ही नहीं बलगी उस एग्रिमेंट के कापी भी मेरे पास है मेरे गूट अब मैं छाहता हूँ कि इस एग्रिमेंट की का ψह έχειरा फेरिक की जाए इस समझ गया सब समझ गया वैसे भी इस एग्रिमेंट को बनाते scrutiny के वक्त मिस्टर मेरा बहुत ही काबिर और होश्यार वकील है इसलिए तो आज वे इतने काम्याब है तेंक्यू तेंक्यू मेरा सब हमारा काम कब तक हो जाएगा ये समझ लीजे कि आपका काम हो गया आप सब लोग अपनी जगा पर खड़े रही है मिस्टर सावन ये सब जगा देख करके चेक करके सील लगा दो चलो चला तुम आरे चलो बोल बोल वो कौन है जिसके इशारे पर तुने हमें तबाही के कगार पर लाकर खड़ा कर दिया है बोल मैं मैं कुछ सच कह रहा हूँ मैं कुछ दो जाता सच सच बता कौन है वो अगर आज तुरे सच्चाई नहीं बताई तो मैं तुझे अपाहिश बनाकर सड़कों पर भीक मांगने के लिए फैट दू रहा बोल यह ऐसे नहीं बताएगा सर चौन बताता हूं बताता हूं बताता हूं बताता हूं सर यह सब आपके साथ यशने किया हैं सर आज विक्रम और यश्ट ने मेरे खिलाफ जंग का एलान किया है उन्हें ये जंग बहुत महेंगी पड़ेगी, शमशेर! येस, सर्, बल्रास स्वीजर लेंड से कब लॉट रहा है? कुछ कहानी जा सकता सर्, स्वीजर लेंड का मौसम बहुत खराब है, आने वाल इस सब फ्लाइट कैंसिल हो गई है शिट, मुझे सब कुछ करना पड़ेगा, कलपना कहा है? वो यश को मिलने गई है एक काम करो, विक्रम को उठा कर हमारी पुरानी फ्यक्टरी पहुचो और यश? यश खुद बखुद अपने बाप की महबत में चलकर हमारे पास आ जाएगा और फिर, मैं उन दोनों बाप बेटे को तरप तरप कर मरता हुआ देखूँगा वो तो ठीक है सर, लेकिन कलपना जी ऐसा करने देंगी अगर मा की ममता हमारे रास्ते की रुखावट बने, तो उसे भी अटा देना अलो अलो बुड़े, how are you? Fine अरे वाँ, लगता है आज बुड़ड़ अच्छे मुणवें, चल इसी बात पर ये बता, आज मिर्ची का क्या भाव है मिर्ची का भाव? मिर्ची का भाव तुम्हेटमीट फोल करो, मैं तुम्हें भी बताता हूँ क्यों नहीं, क्यों नहीं, अरे मिर्ची का भाव जानने के लिए एक मिनिट तो क्या, एक गंटा होल करने को तेयान हूँ अरे मिर्ची का भाव भी पते हूँ, मैं कहला शनल साहे बोल रहा हूं, शिक्स टू सिक्स वन जिरो न जिरो से, ये वही आदमी है, जो मुझे हमेशा परिशान करता रहता है, हाँ, ओके, बहुत अचाह, थेंक्यू हलो, हाँ मेटे, ऐसा करो कि तुम आधे घंटे के बाद मुझे फोन करो, तब तक मुझे मिर्ची का भाव भी पता चल जाएगा, और मैं तुम्हें पता दूँगा ठीक है, थोड़ी ज़र बात फोन करता हूँ, लेकिन तुम कहीं जाना नहीं, घर पर ही रह ना ने, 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 मैं कहीं नहीं जाओंगा, मैं यहाँ बैठा तुमारे फोन का इंतजार करूँगा ठीक है बुट्टे, मैंने तुम्हारी बात पर यकिन कर लिया, ओके, बाई इक कमाल है, आज हमारा बुट्टा बहुत शान्त है है, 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 चमशेर, यह सर, पांच मिनिट के अंदर-अंदर एक्सचेंज से तुम्हे फोन आएगा और तुम्हे पता चल जाएगा कि आज तक मुझसे मिर्ची का भाव पूछने वाला कौन था किसी भी हालत में उस आदमी को हमारी पुरानी फैक्टरी में ले आओ, ओके सर, ताकि आज के बाद ये मिर्ची का चक्कर भी हमेशा के लिए खात्म हो जाए बेटे, I am really proud of you, जो तुमने अपने डैड़ी के लिए किया, वो सिर्फ एक नेक अउलाद अपने बाप के लिए कर सकती है सर, ये तो मेरा फर्स हाँ जियो, जियो हजारों साल, जियो बर्खुरदार, सारा हिंदुस्तान जानता है, कि शराफत अली बिन नजागत अली, जब भी कोई खुशी की बाद सुनता है, तो उसका दिल बाग बाग, यानि कि गार्डन गार्डन हो जाता है बेटे, तुम्हारी ये सादगी देकर अम उससे रहा नहीं जाता, अब तो मुझे इस राज से पर्दा हटा ही देना चाहिए राज, कैसे राज शराफत अंकर? बेटे, तुम नहीं जानते, जिस काम्यावी की इमारत पर आज तुम खड़े हो, उसकी बुनियाद मैंने नहीं, बलके विक्रम भाई ने रखी है क्या? हाँ बेटे, ये बिल्कुल ठीक कह रहे है लेकिन आप लोगों ने मुझसे इबात आज तक चुपागर क्यों रखी? बेटे, क्योंकि तुम्हारे डैडी ने हमें मना किया था वो जानते थे कि उनका बेटा बड़ा खुद्दार है, वो कभी अपने बाप का इसान नहीं लेगा Oh my God डैडी ने मेरे लिए इतना कुछ किया और मैं मैं उन्हें आज तर गलत समझता रहा कोई बात नहीं यश, ऐसा कभी-कभी होता है क्या समझे, नहीं समझे शराफत अंकर, इस वक्ट डैडी कहां मिलेंगे? यश, आपने डैडी को बचा ला क्या हुआ, क्या हुआ डैडी को? मिले डैडी के साथ पर खूँच सवार है उन्हेंने विक्रब को किणनभ कर लिया है या? हाँ, बैते, पता नहीं उनको क्या हो गय है वो पागल हो गय है वो तुम्हें बिमार ढलने चाती है गहीं इसमें भी आपकी कोई चाल तो नहीं? नहीं, बेटा, मैं सच बोल रही हूँ, मेरी बात का यकीन करो. Mr. Joseph, आप इस समझाए इसे. बेटे, मुझे लगता है तुम्हारी ममी बिल्कुल सच कह रही है. मैं इनकी आखों में सच पढ़ रहा हूँ, बेटे. आपकुदार, भावी सच कह रही है, हमें इनकी बात पर यकीन कर लेना चाहिए. अगर आप सच कह रही है, तो मैं समझूगा कि उपरवाला ने मेरी बात सुन ली. अगर आपने जूट कहा तो… यश, पक्त परबाद मत करो. तुम्हें मज़े जो सजात नहीं है वो बात में देते ना. इस वक्त बिख्रम को बचा लो, प्लीज. मेरे शी एप्सलूटली राइट, वक्त जाया मत करो. चलो, जल्दी चलो, कहा लेकर गया है तैड़ी को? हसले कहलाशनात हसले, भगवाद में चाहा तो तेरी यही हसी तेरी मौत का कारण बनेगी. कांसा भगवान? कैसा भगवान? मैं किसी भगवान को नहीं मानता हूँ. मैं तिर्फ अपने आप को मानता हूँ. कहलोश नोच! डुबाओ! एमलー तिर्फ छॉपूए और दर आब कांसा भीतेश दूए कखँजe करता ही किने? हर्गेस थए पोल, तेइं करता है किने? थए तवाननीवे जड़न, खाईं करता ही किने? थए रभव मिर्ची के भाव की बात करेंगे जम्षेर इसे मिर्ची के भाव बता दो मिर्ची के भाव पाता ँर्भ ची widelyに there मुझाटम्च पुर अब मतलब संन्थे ना मुझाटम्च मhen牛 लेकिन मैं मझाटम्च नहीं कर रहा मिर्ची के भाव जालना चालत earned जम्षेर में चुखा up जम्क्राइब अब बता चला मिर्ची का भाव ये है हरी मिर्ची का भाव अब इसे लाल मिर्ची का भाव बता दो चुड़ीम खुड़ीम उड़ीम कोज़ीम पाव अब अब बता चला मिर्ची का भाब अब बता चला मिर्ची का भाव कोज़िक बता करू़ लगप गो इंट रिकपर्अपberry जगा इह पीतंग कर ईहार कि दिसे मेदेश, यहार कि जबाड़ जरे रे सकत कर दो जरे सक्वा इहार कि पाली को द으니까ास कि यहार कि पाले कि दो बाले कि प्पवа जे ग्यार एक मुद्षाप, अगद में पय्कुछा पया आप, कि वादा जटाया आप, गादा आप, कि वादा एक, अगद कुछा जानता है कि श्राफा तली पिन्न जागा तली का हाथ कभी नहीं उठता है, लेकिन जब उठता है, तो ऐसा उठता है. मैं तुझको आज तेरे ही खून से यह आओ, यह हाथ नहीं, तल्वार है बर्खुर्दार. क्या हुआ, कुछले, आप कुछे क्यो माना चाहते हैं? मेरा नाम शराफा तली बिन्न जाखा तली है, और मैं सिर्फ नाम से ही नहीं, सर से पाव तक शरीफ आदमी. और आपको मानने में एक शरीफ आदमी को मानने का क्या अंजाम होता है? क्या होता है? यह उता है। इससे कहते हैं शरीफ आदिम को परिशान करने का नतीजा। क्या समझें नहीं समझें? नहीं क्याक हो यह… मोगल, मोगल, मोगल हाँ- वर्या वर्रमे की व को भीरे वड़ादूना बन्डो इन सबको बन्दो याः याः याष बेटे याष भराम जादे छोड़े मेरे बेटे को अब आएगा खेल का मज़ा, एक तरफ बाप और दूसरी तर बेटा, मरने से पहले ये बाप और बेटे, अपनी सारी दौलत मेरे नाम कर जाएंगे, गुद्दे, पहले बेटे से निप्टा जाए, आएगी बाप अपने बेटे की मौग का तमाशा अपनी आखों से देख सके, खैलाशनात, हराम सादे कुद्दे, चीखो मत, यह चीखना मना है, मुझे बरबाद करने वाले साप के सपोले, अगर तु अपने बाप की जिन्दगी चाहता है, तो तुझे पेपर साइन करने होंगे, यह बड़ा खातरनाक अदमी है, इसकी बातों पर धरोसामत करना, पक्वास मन करना है, पक्वास नहीं है, अखिकत है, दौलत के लिए त अपने नाथी को चाहर से माँ डाला जाते हो, गोट कभी तुझे माप नहीं करेगा, यू शल आप यह यह जादे, यह ऐसे नहीं मानेगा, इसका इलाज मेरे पास है, लाइए, पेपर मझे देजी बेरी गुड, बेरी गुड, बेरी गुड, शमशेर, यह सर, तेपर इसे दो, नीशे माराँ Don't move, drop that gun daddy, I say drop that gun Kalper, बेटी, तुम यह क्या कर लही हो, तुम मेरी बेगी हो खेल का और ज्यादा मचाएगा, एक तरफ खुद कर इस पाफ, और दूसरी तरफ बेटी लेकिन बेटी, आप क्या समझते हैं, कि मैं अपने ही बेटी की जान, आपने ही हातों लोगी, क्या अपकी भूलती अब अगर आप अपनी सिंदगी चाहते हैं, तो अपने आदियों से कहिए, कि यशर विक्रम को खोल दे बेटी, मेरी बात तो सुनो आपकी बात सुन, सुन करी तो मैं आज इस में अपकाम घड़ी हूँ काश मैने आपकी बात धन सुनी होती देखो गड में आप ममी बढ आप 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 बाती बढ आप आपकाम अपकाम बढ आपकाम वाँ अपकाम शहाँ लो एफप दोदी में पेड़ा, जो बाफ कर देना नही, नहीं जे apl Sakit नहीं ममी नहीं मैं इस जा रही हूँ कि मुझे इस बाद की खुशी है कि मैंने एक ऐसे बाप को खर्ण कर दिया जो बाप की नमबर गलग था यश आज प्यार की जीत हुई है तोयलत की नहीं है न बिक्रव मुझे माफ कर देना मेरी खाइश पूरी करोगे हाँ कल्पना हाँ काँ बजीना जी तोयका अची बंदी बन न सकी अची अची बंदी बन गाए मरना से रुचाओगी मेरी खाइश पूरी करोगे इंप पूरी करोगे बंदीन क्मला काँ पुचाओगी लिए पुचाओगी बंदीन जिन्दगी एक गीत है तुसे होटों पे सजाले गम हो या खुशी हो प्यार से गुंगु नाले दिन हो या रात हो दिल की ही बात हो कोहीं ना जो साथ हो गाहे जा शुबा सुबा जब घर की घोले भाजु मानी लांकी आये दिल मेरा बोले हैलो हावरे यू आख चुका के आख मिलाये आख मिला के जब सरमाये दिल मेरा बोले, दिल मेरा बोले, है, है, दिल मेरा बोले, हलो, हाव यू, हाव यू, हाव यू, दिल मेरा बोले, हलो, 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 हाव यू, हाव यू, या रोना जाने मुझे क्या हो गया पिक लाड़की ने तेरा दिल ने लिया अरे लगे क्यों ना अब मेरा जिया पिक लाड़की ने तेरा दिल ने लिया या रोना जाने मुझे क्या हो गया पिक लाड़की ने तेरा दिल ने लिया लगे क्यों ना अब मेरा जिया पिक लड़की ने तेरा दिल ले लिया मेंद काईर मेरो चैने गया मैं पापापापापागल हुआ या रोना जाने मुझे क्या हो गया पिक लड़की ने तेरा दिल ले लिया अरे लगे क्यों ना अब मेरा जिया पिक लड़ दिने टिरा कि लेलिया